Hello guys, welcome to current affairs for UPSC, PSC, IAS. Guys, अगर आप UPSC सिविल सर्विसेज की तैयारी कर रहे हैं या किसी भी स्टेट सिविल सर्विसेज एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल सही जगह पर आप आए हैं। यहाँ पर सभी सोर्सेस से न्यूज को कवर किया जाता है, जैसे कि the Hindu, Indian Express, Times of India, Live Mint जैसे जो न्यूज़पेपर्स होते हैं उनकी न्यूज को कवर किया जाता है। पीआईबी की रिपोर्ट्स को डिस्कस करते हैं, राज्यसभा टेलीविजन में जो भी इंपॉर्टेंट डिबेट्स डिस्कशन आती हैं उनको लेक्चर के दौरान कवर किया जाता है। Even EPW, down to earth योजना जैसी जो मैगजीन्स होती हैं उनके आर्टिकल्स को भी कवर करते हैं। तो आप डेली रेगुलर अगर क्लासेस को अटेंड करेंगे, रिलीजियसली क्लासेस को फॉलो करेंगे तो आपको 100% गारंटी सक्सेस मिलेगी और आपका 100% गारंटी सिलेक्शन होगा। और 100% गारंटी सिलेक्शन का बाकायदा प्रूफ दिया जाता है, नीचे डिस्क्रिप्शन पर आपको प्रूफ्स मिल जाएंगे। आप चेक कर सकते हैं कि previous year civil services examination में हमने जो टॉपिक्स कवर कराए थे उन्हीं से रिलेटेड क्वेश्चंस बने हैं। तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो। इवन हम लोग काफी सारे हाई क्वालिटी जनरल स्टडीज के कोर्सेज भी ऑफर करते हैं, तो आने वाली स्लाइड्स में आपको कोर्सेज की डिटेल्स भी मिल जाएगी और हमारे दूसरे चैनल्स की इंफॉर्मेशन भी आपको प्रोवाइड करा, करा दी जाएगी आने वाली स्लाइड्स में। और गाइज नीचे डिस्क्रिप्शन पर टेलीग्राम के चैनल की लिंक भी आपको मिल जाएगी, आप उस चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लस डिस्कशन ग्रुप भी है जहां पर काफी सारे सिविल सर्विसेज के एस्पिरेंट्स मौजूद हैं जो कि डेली बेसिस पर, अ, अपने जो भी डाउट्स वगैरह जो होते हैं उनको डिस्कस करते हैं, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो फुल फोकस के साथ स्टार्ट करते हैं current affairs की क्लास को। बट बिफोर दैट ये कुछ कोर्सेज की डिटेल्स और हमारे चैनल्स की डिटेल्स हैं। आने वाले कल के आईएएस आईपीएस ऑफिसर्स को मेरा नमस्कार। तो होपफुली सभी लोग बढ़िया होंगे। तो चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करेंगे पेपर वन के पहले टॉपिक से। देखो यहां पर बात हो रही है Gulf Of Aden के बारे में, एडन की खाड़ी। गाइस अक्सर ज्योग्राफी में लोकेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस बनते हैं, तो हम लोग इस लोकेशन को, Gulf Of Aden को बहुत ध्यान से समझेंगे। बट पहले ये जान लेते हैं कि ये टॉपिक न्यूज में क्यों देखने को मिला है। तो इंडियन नेवी और यूरोपियन यूनियन नेवल फोर्स की एक्सरसाइज यहां पर Gulf Of Aden पर कंडक्ट हुई थी, दैट्स वाई ये टॉपिक न्यूज में था। तो ये वाला एक पॉइंट ध्यान में रखो न्यूज पॉइंट ऑफ व्यू से। बट आपसे एग्जामिनेशन में Gulf Of Aden के बारे में पूछ लिया जाएगा या फिर पूछ लिया जाएगा कि बरबेरा की खाड़ी जो है वो किसे कहते हैं, यानी कि बरबेरा की खाड़ी कहां पर है, तो आपको तुरंत क्लिक होना चाहिए कि ये बात हो रही है Gulf Of Aden की ही, राइट। तो इसको मैं आपको चाहूंगा कि ये वाले मैप में जो है वो चीजों को आपको अच्छे से जो है वो समझाना इस मैप के ऊपर, राइट। तो इस मैप के ऊपर हम लोग जो है वो चीजों को समझते हैं।
तो आप देखो, ये देखो, ये है Gulf Of Aden हमें दिखाई दे रहा है, राइट। तो ये है अरेबियन सी। अगर हम इस तरफ ईस्ट की तरफ चले जाएंगे तो हमारा इंडिया आ जाएगा, ठीक है। यहां पर देखो आप यमन आपको दिखाई दे रहा है और यहां पर ये सोमालिया की टेरिटरी हम लोग को दिखाई दे रही है ना। तो कभी-कभी क्वेश्चन आ सकता है Gulf Of Aden का है, तो ऑप्शन में लिखा होगा कि यमन और सोमालिया के बीच में, तो वो ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। तो यमन जो कंट्री हमें देखने को मिलती है ये Gulf Of Aden के देखो नॉर्थ में हम लोग को दिखाई दे रही है। अरेबियन सी जो है वो इसके हम लोग को ईस्ट में देखने को मिल रही है। जिबूती नाम की कंट्री इसके हम लोग को देखो ये, ये जिबूती ये कंट्री आपको दिखाई दे रही है, ये इसके वेस्ट में हम लोग को देखने को मिल रही है। और यहीं पर ही एक चैनल भी हम लोग को देखने को मिलता है जिसको हम लोग बोलते हैं गार्ड, गार्ड फुई चैनल, राइट, गार्ड फुई चैनल है ये, राइट। और यहां पर देखो सो-, सोकोट्रा, ये यमन की टेरिटरी। अब देखो यहां से भी क्वेश्चन उठ सकते हैं कि सोकोट्रा आइलैंड बताओ कहां पर है, राइट, या फिर किसका है। तो ये देखो आप इस, इस एरिया पर ध्यान दो, इंडियन ओशन के इस एरिया पर ध्यान दो, Gulf Of Aden के पास ही हम लोग को ये सोकोट्रा देखने को मिल रहा है, जो कि Gulf Of Aden के हम लोग को कहां पर ईस्ट की तरफ जो है वो देखने को मिल रहा है, या साउथ की तरफ, देखो इससे साउथ की तरफ हम लोग को मेनली नजर आता है। और यहीं पर ही सोमालिया भी हम लोग को देखने को मिल रही है। तो ये अच्छे से, यानी कि हर एक चीज आपको बहुत अच्छे से क्लियर होनी चाहिए, राइट। अब देखो मैं चाहूंगा आप लोग को इस मैप के थ्रू बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें बताना, तो इस मैप पर थोड़ा सा ध्यान देना, राइट। यहां पर आपको देखो रेड सी दिखाई दे रही है, यही वाला वही वाला एरिया है, ये, ये Gulf Of Aden का ही पूरा एरिया हम लोग को दिखाई दे रहा है, राइट। यहां पर आप देखो गौ-, गौर से तो आपको क्या दिखाई देगी, रेड सी जो है वो आपको यहां पर दिखाई देगी। गौर से देखो आप, ये, ये रेड सी और ये Gulf Of Aden, और रेड सी और Gulf Of Aden को कनेक्ट कौन करता है, ये वाला स्ट्रेट, राइट। ये वाला जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है, ये स्ट्रेट जो है, रास्ता जो है वो है बब अल मंदेब। तो क्वेश्चन आ जाए बब अल मंदेब कहां पर है, तो ये वाली लोकेशन आपको अच्छे से ध्यान में रखनी है, जिबूती के पास में ही हम लोग को नजर आ रहा है बब अल मंदेब, राइट। तो ये कुछ पॉइंट्स होते हैं जो कि बहुत अच्छे से ध्यान में रखने होते हैं। और यहीं पर ही आपको gulf of, a, Tadjoura, gulf of Tadjoura, ये आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। क्वेश्चन आएगा कि गल्फ ऑफ तजोरा कहां पर है, तो देखो ये बहुत ही छोटा सा आपको मैप में दिखाई भी नहीं देता, ये Gulf Of Aden के पास में आप देखोगे कि जिबूती पर ही हम लोग को ये गल्फ एक थोड़ा, थोड़ा सा दिखाई दे रहा है, तो ये गल्फ ऑफ, अ, तजोरा, राइट। तो ये चीज आप अच्छे से ध्यान में रखना, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन अक्सर आते हैं कि गल्फ ऑफ तजोरा कहाँ है, तो आपको तुरंत जिबूती कंट्री जो है वो ध्यान में रखनी है, क्योंकि आप देखो ना इस वाले मैप में देखो आप, ये दिखाई भी नहीं देता है, इतना छोटा सा हम लोग को ये एरिया देखने को मिलता है, राइट, ये वाला एरिया, ये वाला एरिया, ठीक है। तो ये हम लोग को Gulf Of Aden के नजदीक में ही नजर आता है, ठीक है। क्लियर है आपको यहाँ पर बातें। और यहीं पर ही आप देखेंगे यहाँ से रेड सी पे ऊपर चले आएंगे तो कौन सी सी पर आएंगे, तो मेडिटेरेनियन सी पर आएंगे आप। तो ऐसे क्वेश्चन बहुत अच्छे से हम लोग को जो है वो ध्यान में रखने होते हैं, क्योंकि यही सब क्वेश्चन होते हैं जिस पर लोग ज्यादातर ध्यान नहीं देते और फिर वो, अ, जो है वो डिफिकल्टी में पड़ जाते हैं। तो ये पूरी चीज हमने समझी बहुत अच्छे से इसके बारे में। अब गाइस मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है जिसकी हम लोग चर्चा करने वाले हैं, झंडा सत्याग्रह, Flag Satyagraha, ये टॉपिक का नाम है। क्या आप मुझे बता सकते हैं ये झंडा सत्याग्रह कब हुआ था, किस ईयर में हुआ था, व्हेन, राइट। इसका क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं when and where, right, क्योंकि हिस्ट्री में पढ़ रहे हो आप तो when where आपको ये चीज तो पता होनी चाहिए, कब हुआ था, कहां हुआ था घटना, और घटना क्यों हुई थी, इसके कॉज क्या थे और इसका आउटकम क्या निकला था। तो ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए कि घटना घटी तो क्यों घटी, राइट, और उसके बाद क्या हुआ, इस घटना के बाद क्या हुआ, तो वो भी एक आपको पूरी चीज पता होनी चाहिए। और दूसरी एक इंपॉर्टेंट चीज, उस घटना में कौन-कौन लीडर्स शामिल थे, ये चीज भी अक्सर जो है वो एग्जाम में पूछ ली जाती है। ये क्वेश्चन अगर आप हिस्ट्री पढ़ रहे हैं और इन क्वेश्चन के अगर जवाब देते हैं तो ये मान के चलो उस टॉपिक की आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो गई है। तो अभी ये टॉपिक हमें न्यूज में क्यों देखने को मिला था, तो पहले तो मैं आपको बता देता हूं। तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने 18 जून 2021 को अभी ऑर्गेनाइज किया था एक प्रोग्राम Flag Satyagraha का। मध्य प्रदेश के जबलपुर में ये प्रोग्राम जो है वो ऑर्गेनाइज किया गया था, that's why ये टॉपिक न्यूज में देखने को मिला था। अब Flag Satyagraha के बारे में, झंडा सत्याग्रह के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। तो ये मूवमेंट था फ्रीडम फाइटर्स का, फ्रीडम फाइटर्स का ये मूवमेंट था और किसके अगेंस्ट था, ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट था। कब हुआ था? 1923 में हुआ था। ये घटना कहाँ हुई थी Flag Satyagraha? तो मध्य प्रदेश के जबलपुर और नागपुर में हुई थी और इसे झंडा सत्याग्रह भी हम लोग कहते हैं। अब आप बोलोगे सर अभी आपने शायद गलत बोल दिया, मध्य प्रदेश के जबलपुर और नागपुर आपने बोल दिया, क्योंकि हम तो जानते हैं कि नागपुर तो महाराष्ट्र में है, मध्य प्रदेश में नहीं, आपने ये गड़बड़ कर दी। तो नहीं गाइस, गड़बड़ नहीं करी है। पहले के समय पर जो आज की डेट में हम लोग मध्य प्रदेश जो स्टेट की बात करते हैं, यानी कि सेंट्रल प्रोविंस की, मध्य भारत की जो बात करते हैं, उसकी कैपिटल जो हुआ करती थी पहले नागपुर हुआ करती थी। तो नागपुर जो था वो इस टेरिटरी का, सेंट्रल प्रोविंस का हिस्सा हुआ करता था, राइट। तो जबलपुर, और ये वाला भी फैक्ट आपको पता होना चाहिए, तो जबलपुर और नागपुर में ये झंडा सत्याग्रह हमें देखने को मिला था, ये इवेंट हुआ था, राइट, ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट इवेंट था, राइट, ब्रिटिश शासन की वैधता को चुनौती देने वाला ये इवेंट था। लेजिटिमेसी जो थी ब्रिटिश रूल की इंडिया के अंदर, उसको चैलेंज किया गया था। झंडे लहरा दिए गए थे, कह, कह दिया गया था कि ब्रिटिश के कोई भी कानून को नहीं माना जाएगा। मार्चिंग हो रही थी, लोग जो है वो सड़कों पर निकल आए थे, झंडे जो है वो लहरा रहे थे और पीसफुल तरीके से ये एक सिविल डिसोबीडियंस कैंपेन हमें देखने को मिला था ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट। लोगों के जो अधिकार हैं, राइट, और लोगों की आजादी जो लोगों को चाहिए थी ब्रिटिश लॉ से, क्योंकि काफी सारे आप जानते हैं, आपने मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री में देखा ही है कि ब्रिटिशर ने किस प्रकार से कानून ला लाकर अत्याचार किया था। तो इसको लेकर जो है वो लोग पीसफुल तरीके से प्रोटेस्ट कर रहे थे और जबलपुर और नागपुर में ये प्रोटेस्ट हम लोग को देखने को मिला था। और जैसे ही न्यूज निकली थी जबलपुर से कि अरे वहां के फ्रीडम फाइटर ने झंडा लहरा डाला, तो हमारी कंट्री में हर जगह फिर झंडा लहराने की प्रोसेस जो है वो शुरू हो गई थी। हर जगह के प्रोटेस्टर जो थे वो झंडा लहरा रहे थे, राइट, ब्रिटिश सरकार के अगेंस्ट, राइट। उस, उसी बीच क्या हुआ, ब्रिटिश सरकार को क्या करना था, ऑब्वियस सी बात है कि अब उन्होंने देखा कि प्रोटेस्ट चल रहा है तो उन्होंने सबसे पहले अरेस्ट कर लिया हमेशा की तरह। तो नेशनलिस्ट जो प्रोटेस्टर्स जो थे उनको अरेस्ट कर लिया गया और उसी बीच फिर भीड़ इकट्ठा हुई और बहुत ही हम लोग को प्रोटेस्ट और ज्यादा बढ़ता हुआ नजर आया, देखने को मिला। इवन गांधी जी को भी अरेस्ट कर लिया था तो लोग बहुत ज्यादा भड़क गए थे।
फिर क्या हुआ कि फिर एट the end British सरकार ने नेगोशिएशन किया, राइट, एक एग्रीमेंट हम लोग को पटेल जी के साथ और दूसरे कांग्रेस लीडर के साथ देखने को मिला, जिसमें अलाउ कर दिया गया, राइट। एक तो प्रदर्शनकारी जो है वो बिना रुके मार्च कर सकते हैं, मार्च निकाल सकते हैं, यानी कि प्रोटेस्ट वगैरह जो है वो कर सकते हैं मार्च निकालकर, ये अलाउ कर दिया गया। और साथ ही साथ जितने भी लोग को अरेस्ट किया गया था उनको तुरंत रिहा कर दिया गया। तो ये दो चीज थी जो ब्रिटिशर्स ने एग्रीमेंट के थ्रू जो है वो मान ली थी, राइट। अब इसके अलावा अब क्वेश्चन ये भी बन सकता है कि Flag Satyagraha के अंदर इन ऑप्शन में से बताइए, इन फलाना ऑप्शन में से कि कौन से कौन से लीडर जो थे वो Flag Satyagraha में ने पार्टिसिपेट किया था। 1923 के Flag Satyagraha में कौन से कौन से लीडर्स ने पार्टिसिपेट किया था, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे, इसके अलावा जमनालाल बजाज जी थे, चक्रवर्ती राजगोपालचारी, सी राजगोपालचारी के नाम से जिसे हम जानते हैं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी और विनोबा भावे, राइट। तो ये जो थे इन्होंने और भी काफी सारे लीडर्स जो थे उन्होंने पार्टिसिपेट किया था और हजारों की भीड़ में लोग आए थे, इकट्ठा हुए थे। लोग हजारों की भीड़ में अलग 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 जगह से हमारी कंट्री के नागपुर पहुंच गए सबके सब लोग प्रोटेस्ट करने के लिए, राइट। नागपुर और दूसरे पार्ट्स पर पहुंच गए जो सेंट्रल प्रोविंस का पार्ट हम लोग को देखने को मिलता है, जिसके बारे में अभी आपको बता रहा था, करंट मध्य प्रदेश, राइट। और यहाँ पर इन्होंने सिविल डिसोबीडियंस को पार्टिसिपेट किया। तो ये पूरी चीज है, पूरा ए, मतलब ए टू जेड चीजें, कोई भी टॉपिक पढ़ो तो उसकी हर एक चीज जो है वो आपको अच्छे से क्लियर होनी चाहिए। और Flag Satyagraha से रिलेटेड इससे बाहर का आपसे और कुछ नहीं पूछा जाएगा, फुल फ्लेज डिटेल्स आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। अब देखो पेपर वन से रिलेटेड सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। अब हम लोग डिस्कस करेंगे पेपर टू के टॉपिक्स को। और गाइस हमारे काफी सारे जनरल स्टडीज के कोर्सेज अवेलेबल हैं, इन कोर्सेज के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन लेक्चर के एंड में प्रोवाइड कराऊंगा, राइट। पहले अपन अपनी पूरे, अ, जो प्रिपरेशन है यानी कि current affairs के जो टॉपिक्स हैं उसको पहले कवर कर लेते हैं, उसके बाद एंड में आप सुन लीजिएगा, जिन स्टूडेंट्स को सुनना है हमारे कोर्सेज जो है वो आप ले सकते हैं। एंड में फुल, फुल फ्लेज आपकी तैयारी करवाने के लिए कोर्सेज अवेलेबल है। अब गाइस देखो ये वाली जो न्यूज़ है ना, ये बेसिकली जो न्यूज़ जो है वो हमारे लिए काम की नहीं है, हमें मेन फोकस करना है इलेक्शन पिटीशन के ऊपर कि ये इलेक्शन पिटीशन होता क्या है। बट फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि न्यूज़ में हमें क्या चीज़ देखने को मिली है। तो वेस्ट बंगाल की चीफ मिनिस्टर कौन है, तो आप सभी जानते हैं ममता बनर्जी जी। इन्होंने फाइल करी है इलेक्शन पिटीशन कलकत्ता हाई कोर्ट में और चैलेंज किया है असेंबली के इलेक्शन को, राइट। इन्होंने चैलेंज किया है कि जिस जगह से वो चुनाव लड़ी थी और हार गई थी, वहां पर जो निर्वाचन अधिकारी जो थे यानी कि, अ, जो रिटर्निंग ऑफिसर जो थे, जिन्होंने वहां पर, अ, जो प्रोसीजर जो है वो काउंटिंग का कंडक्ट किया था, यानी कि, अ, गिने थे वोट्स वगैरह को, तो उन्होंने जो है वो भ्रष्टाचार किया है। कहा, कहा इन्होंने आरोप लगाया कि वो, अ, मतलब इसके अंदर जो है वो करप्शन का, अ, ग्राउंड जो है वो इन्वॉल्व है। और इन्होंने कहा कि ये जो शुभेंदु अधिकारी जो चुनाव जीते हैं तो ये इनके, इनकी जीत को जो है वो अमान्य डिक्लेयर किया जाए। तो ये इनकी मांग है, राइट, कि करप्ट तरीके से जो है ये जीत गए हैं, क्योंकि जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी से वो हारी हैं तो वो उस हार को बर्दाश्त नहीं कर पाई। और जो भी होगा, जो भी एक्स वाई जी इशू होगा उस पर हम लोग नहीं बात करेंगे क्योंकि वो हमारे काम का नहीं है। बट इन्होंने ये डिमांड करी है इलेक्शन पिटीशन को लगाकर कि, अ, जो अभी जो कैंडिडेट जो जीते हैं इनके अपोजिट में, तो वो गलत तरीके से जीते हैं, उसमें भ्रष्टाचार, करप्ट का एक ग्राउंड हम लोग को देखने को मिल रहा है। तो देखो ध्यान दो, आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन जो पूछा जाएगा ये चुनावी याचिका से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो पहला क्वेश्चन ये बन सकता है कि चुनावी याचिका कब लगाई जाती है, तो ध्यान रखना कि इलेक्शन पिटीशन जो है ये पोस्ट रिजल्ट लगाई जाती है, मतलब कि इलेक्शन कंडक्ट हुआ और इलेक्शन का रिजल्ट अनाउंस हो गया, उसी के बाद जो है वो लगाई जा सकती है इलेक्शन पिटीशन, उससे पहले नहीं। तो ऐसे क्वेश्चन बनते हैं, तो ये क्लैरिटी बिल्कुल अच्छे से ध्यान में रखो। और वोटर्स के लिए और कैंडिडेट्स के लिए, दोनों के लिए ही, मतलब कि जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, जैसे कि राइट दो पार्टीज हैं, तो दोनों में से एक कैंडिडेट जो है वो इस इलेक्शन पिटीशन को फाइल कर सकते हैं, या फिर जिन लोगों ने वोट डाला यानी कि आम जनता, राइट, तो आम जनता भी, वोटर्स भी जो है वो इलेक्शन पिटीशन फाइल कर सकते हैं। तो कौन कर सकता है इलेक्शन पिटीशन अगर पूछ लिया जाए तो वोटर्स और कैंडिडेट, तो ये चीज आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है। और इन्हें अगर लगता है कि इलेक्शन के दौरान किसी प्रकार का घोटाला हुआ है, कोई माल प्रैक्टिस हुई है, तो ये इलेक्शन पिटीशन फाइल कर सकते हैं। तो किसके लिए होता है इलेक्शन पिटीशन? हमें समझ में आ गया कि इलेक्शन के दौरान अगर किसी प्रकार का घोटाला अगर लगता है कि हुआ है, किसको, वोटर्स को या कैंडिडेट को, तो फिर वो इलेक्शन पिटीशन फाइल कर सकते हैं। अब इलेक्शन पिटीशन फाइल कहां पे होती है? तो जिस जगह पर घोटाला हुआ होता है, जिस स्टेट के अंदर, जिस कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर, तो वो कॉन्स्टिट्यूएंसी जिस हाई कोर्ट के ज्यूरिसडिक्शन के अंदर आती है, क्षेत्र अधिकार के अंदर आती है, तो वहां पर ही पिटीशन फाइल होती है। तो कहां पर पिटीशन फाइल होगी? इलेक्शन पिटीशन हाई कोर्ट के अंदर, याद रखिएगा, ठीक है। अब ऐसी पिटीशन कब फाइल की जा सकती है? तो टाइम लिमिट है बॉस, इसमें ये चीज हमें देखने को मिलती है कि इलेक्शन का रिजल्ट आया तो रिजल्ट आने के 45 दिन के अंदर अंदर आप इलेक्शन पिटीशन को फाइल कर सकते हो। 45 दिन में नहीं फाइल करी तो फिर वो मान्य नहीं होगी, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है कि जिस दिन पोल रिजल्ट आया उसके 45 दिन के अंदर ही अंदर इलेक्शन कमीशन को फाइल, इलेक्शन पिटीशन को फाइल करना होता है, सॉरी। अब इसके अलावा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 ने सजेस्ट किया है हाई कोर्ट को कि 6 महीने में हाई कोर्ट पूरे मामले को रिजॉल्व कर दे, लंबा ना खींचे, बट फिर भी कई बार मामले लंबे खिंच जाते हैं, राइट। और सेक्शन 100 जो हम लोग को रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट का देखने को मिलता है, राइट, तो इसके तहत इलेक्शन कमीशन जो है वो किस ग्राउंड के तहत फाइल की जा सकती है वो मेंशन्ड है, राइट। तो सेक्शन 123 जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट का, उसके अंदर डिटेल लिस्ट दी हुई है कि अगर किसी प्रकार की करप्ट प्रैक्टिस हो रही है, जैसे कि घूसखोरी हो गई, ब्राइब ले लिया, या फिर फोर्सफुल हम लोग को देखने को मिला, रिश्वतखोरी हुई, बल प्रयोग किया या जबरदस्ती करी, धर्म, जाति, समुदाय और भाषा के आधार पर मतदान से बचना शामिल है अगर, राइट। तो ये सब चीजें हम लोग को देखने को मिल रहा है कि अगर कोई, जैसे कि होता है ना कोई कैंडिडेट, वो क्या कर रहे हैं, वो वोट बैंक का इस्तेमाल कर रहे हैं, धर्म जाति के आधार पर वोट मांग रहे हैं या फिर कई बार बच रहे हैं, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। अगर इस प्रकार की घटना होती है, इस प्रकार के इवेंट सामने आते हैं, तो इन ग्राउंड्स के आधार पर इलेक्शन पिटीशन जो है वो फाइल होती है। और improper acceptance of nomination, right, nomination paper जो है जो फाइल किया वो प्रॉपर तरीके से भरा नहीं था और उसको एक्सेप्ट कर लिया, यानी कि उसमें कमियां थी, राइट। या फिर किसी ने प्रॉपर यानी कि अपना नॉमिनेशन पेपर फाइल किया है बट उसको जानबूझकर रिजेक्ट कर दिया, राइट, तो ऐसी घटना होती है तो फिर वो अधिकारी के खिलाफ कार्रवाई होती है जिसने ऐसा किया होता है। जैसे कि अभी ममता बनर्जी जी क्या बोल रही है कि जो रिटर्निंग ऑफिसर है, आरओ है, उन्होंने घोटाला किया काउंटिंग के समय पर। और फिर कोई माल प्रैक्टिसेस हम लोग को देखने को मिलती है, जैसे कि वोट की काउंटिंग को लेकर, राइट, तो उसमें भी हम लोग को चीजें देखने को मिलती है, किसी वोट को जो है वो रिफ्यूज कर दिया या रिजेक्ट कर दिया, ऐसी कोई घटना आती है तो, राइट। इसके अलावा कॉन्स्टिट्यूशन में दिए गए प्रोविजन और रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में दिए गए प्रोविजन को सही तरीके से अगर फॉलो नहीं किया तो भी इलेक्शन पिटीशन जो है वो फाइल की जा सकती है। तो अगर अब मान लेते हैं इलेक्शन पिटीशन जो है वो फाइल हो गई, अब कोर्ट को लग गया, कोर्ट ने जांच करी, इन्वेस्टिगेशन करी और पता लग गया कि हाँ यार कुछ घोटाला हुआ है, फिर क्या होगा? तो हो सकता है कि कोर्ट आदेश दे दे कि फिर से इलेक्शन कंडक्ट हो, या फिर कोर्ट एक नए विजेता को भी अनाउंस कर सकते हैं। तो ये वाला पॉइंट याद रखना, क्योंकि ज्यादातर लोग जो मार्क करके आएंगे वो लॉजिक के आधार पर मार्क करके आएंगे कि एक मतलब कोर्ट जो है वो फ्रेश इलेक्शन के लिए बोल, बोलेगी, राइट। कोर्ट के पास एक ऑप्शन है कि वो फ्रेश इलेक्शन कंडक्ट करवा सकती है, बट नहीं, दूसरा ऑप्शन भी कोर्ट के पास है कि वो एक नए विजेता को भी अनाउंस कर सकती है। इस चीज को बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि ये वाली चीज आपके लिए काम की है कि इस चीज में अगर घोटाला निकलता है तो कोर्ट के पास ये भी पावर है एक नए विजेता को अनाउंस करने की, राइट। अब इसमें कुछ एग्जांपल्स वगैरह हैं, चाहो तो मेंस के लिए ध्यान में रखना चाहो तो रख लो। इलाहाबाद हाई कोर्ट का एक मामला 1975 का हमें देखने को मिला था, जिसमें इंदिरा गांधी जी का इलेक्शन जो है वो हटा दिया गया था, जो रायबरेली कॉन्स्टिट्यूएंसी में देखने को मिला था, क्योंकि वहां पर करप्ट प्रैक्टिसेस जो थी वो इन्वॉल्व हमें देखने को मिली थी। और हाई प्रोफाइल केस भी एक और था, कांग्रेस लीडर सीपी जोशी जो है वो हार गए थे राजस्थान असेंबली इलेक्शन को 2008 में एक वोट से, राइट। तो ये सब चीजें थी जिसके बारे में आप लोग को बस एक आइडिया होना चाहिए। वैसे ये वाला पेज आप लोग के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, मेन चीज जो मैंने आपको पूरी बताई ये आपके लिए बहुत ज्यादा काम की है इलेक्शन पिटीशन वाले आपके इस टॉपिक में। तो ये पूरी चीज हमने अच्छे से कवर कर ली। अब गाइस Recusal of Judges का ये टॉपिक हमें न्यूज में देखने को मिल रहा है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। ये टॉपिक गाइस दिसंबर 2020 में भी आया है, मेरे ख्याल से जनवरी या फरवरी 2021 में भी आया है, और इसके अलावा मई 2021 में भी हमने इस टॉपिक को कवर किया है। तो जब भी, भी कोई टॉपिक रिपीट होता है तो वो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है, राइट, और उससे रिलेटेड आपको बहुत अच्छी जानकारी होनी चाहिए। ये टॉपिक न्यूज में क्यों आया है तो वो हमारे लिए काम का नहीं है, बट फिर भी सुन लो। तो न्यायमूर्ति इंदिरा बनर्जी जी जो हैं, जस्टिस इंदिरा बनर्जी, इन्होंने अपने आप को जो है वो सुनवाई से खुद को अलग कर लिया, रेस्क्यू कर लिया अपने आप को, राइट। पिटीशन ये सुनेंगी नहीं, राइट। और ये पिटीशन किससे रिलेटेड है तो याचिका में आरोप लगाया गया है कि राज्य में प्रतिशोधपूर्ण सत्तारूढ़ दल द्वारा चुनाव परिणामों के बाद, तो वेस्ट बंगाल में जो चुनाव हुए थे, इलेक्शन हुए थे, तो उसके रिजल्ट के बाद जो है वो निर्दोष लोगों की अंधाधुंध हत्या हुई है, राइट, वेस्ट बंगाल के अंदर। तो इसको लेकर एक मामला था। ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके लिए जो इंपॉर्टेंट है वो है Recusal of Judges के बारे में। तो इस टॉपिक को जो, जो है गाइस, मैंने इसकी जो है वो लिंक कल अपने टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट करी है, राइट, क्योंकि ये टॉपिक पहले कई बार कवर हो चुका है, तो इस पर एक अलग जो है वो वीडियो जो है वो मैंने बना दिया सेपरेट सिर्फ इसी टॉपिक के ऊपर। और वो आप अपना जो नया चैनल है Jha Sir Academy, उसकी लिंक आपको नीचे कमेंट बॉक्स पर मिल रहा मिल जाएगी। जनरल स्टडीज का एक सेपरेट चैनल है, तो उसमें Recusal of Judges का एक सेपरेट टॉपिक जो है वो मैंने आप लोग के लिए दे दिया है। जो रेगुलर जो अपने स्टूडेंट्स हैं, आप अपनी मैगजीन से जो है वो मई मंथ में 21 और 22 तारीख को, if I am not wrong, ये टॉपिक जो है वो कवर कराया था, तो उसको आप रिवाइज कर सकते हैं अपनी मैगजीन से, राइट। या फिर जो नए जो व्यूअर्स हैं आज पहली बार इस लेक्चर को देख रहे हैं, गाइस अपना एक टेलीग्राम का चैनल है, नीचे लिंक आपको मिल जाएगी टेलीग्राम के चैनल की डिस्क्रिप्शन पर, तो उस चैनल को आप ज्वाइन कर लो। वहां पर कल ही मैंने एक लिंक जो है वो पोस्ट कर दी है Recusal of Judges की, उस लिंक के थ्रू। और या फिर अपना ये वाला चैनल जो आप देख रहे हैं ना, current affairs for UPSC PSC IAS, इसके कम्युनिटी टैब में भी आप एक बार देख लो, मैंने लिंक वहां पर पोस्ट कर दी है, राइट। तो ये वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, छह मिनट का मात्र टॉपिक है, तो उसको आप कवर कर लो, राइट। तो ये टॉपिक ऑलरेडी मैं कवर करवा चुका हूँ। और पेपर टू से रिलेटेड गाइस सिर्फ इतने ही टॉपिक्स थे। अब हम लोग पेपर थ्री के टॉपिक्स की चर्चा कर रहे हैं। Integrated Theatre Command की बात आ रही है, तो आपसे क्वेश्चन अगर पूछा जाए कि Integrated Theatre Command क्या है गाइस, तो कुछ ज्योग्राफिकल एरिया के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, हमारी जो तीन आर्म्ड फोर्सेज हैं, वैसे अगर आपसे पूछा जाए टोटल कितनी आर्म्ड फोर्सेज हैं तो आपको चार बताना है, ठीक है। कौन सी कौन सी, तीन कौन सी कौन सी है, इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स, राइट। तो हमें अपनी देखने को मिलती है Indian naval force, Indian army और इंडियन नेवी हमें देखने को मिलती है, है ना। तो इसके अलावा इंडियन कोस्ट गार्ड, तो ये चौथी हम लोग को देखने को मिल रही है। बट अभी यहां पर हम लोग सिर्फ तीन ही अपनी फोर्सेस की बात करते हैं। तो किसी ज्योग्राफिकल एरिया पर, ठीक है, किसी एक ज्योग्राफिकल एरिया पर अगर इन तीनों फोर्सेस को किसी एक कमांडर के अंदर रखना है, मतलब कि एक अथॉरिटी के अंदर रखना है, जो कि एक अथॉरिटी तीनों फोर्सेस को जो है वो ऑर्डर भी दे सके और तीनों फोर्सेस के रिसोर्सेज जो हैं वो सेम हो सके। जैसे कि इंडियन आर्मी को अगर कुछ वेपन्स अगर दिए हुए हैं तो वक्त आने पर वो इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स भी सेम वेपन का उपयोग कर सके, राइट, इस प्रकार से। तो ऐसी व्यवस्था जो है वो करने की यहाँ पर बात की जा रही है। इससे फायदा ये होगा कि और बेटर तरीके से जो है वो हम लोग जो संवेदनशील क्षेत्र जो हम लोग को देखने को मिलते हैं ना, स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ ऐसे एरिया होते हैं, जैसे कि अगर बात करें इंडिया पाकिस्तान की बॉर्डर की बात करें, इंडिया चाइना की बॉर्डर की बात करें, राइट, तो इनके कुछ कुछ ऐसे एरिया हैं तो जिसमें अगर तीनों फोर्सेस हमारी तैनात होंगी और एक सिंगल कमांडर तीनों फोर्सेस को जो है वो डील करेंगे, तो उससे क्या होगा कि वो तुरंत जो है वो कमांड दे सकेंगे, राइट, तुरंत जो है वो एक्शंस लिया जा सकेगा और इफेक्टिव तरीके से तीनों फोर्सेस मिलकर जो है वो डील कर सकेंगे। तो यही वाली चीज यहां पर बताई जा रही है कि स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी कंसर्न वाले ऐसे कुछ ज्योग्राफिकल एरिया होते हैं, ये चीज ध्यान में रखना। स्ट्रेटेजिक और security concern point of view से कुछ अगर ज्योग्राफिकल एरिया है तो वहां पर ये एक Integrated Theatre Command, एक यूनिफाइड कमांड होती है हमारी तीनों सर्विसेज की, और ये एक सिंगल कमांडर के अंडर हमें देखने को मिलती है, सिंगल ऑफिसर के अंदर हमें देखने को मिलती है। देखो अभी ये मतलब हमारे पास नहीं है, हम लोग इस पर अब विचार कर रहे हैं, that's why ये टॉपिक हमारे न्यूज में हमें देखने को मिला है। तो आपको अगर Integrated Theatre Command पूछ लिया जाए तो जो कॉन्सेप्ट मैंने भी आपको क्लियर किया है वो बिल्कुल अच्छे से ध्यान में रखना। और कमांडर ऐसे फोर्स के जो होंगे गाइस, तो वो <clears throat> सभी रिसोर्सेज जो है वो अपने अपने पॉइंट से सभी रिसोर्सेज जो है वो डिप्लॉय कर सकते हैं, डिस्पोज कर सकते हैं आर्मी, इंडियन एयरफोर्स और इंडियन नेवी को, राइट। तो ये चीज हम लोग को देखने को मिलती है। वही चीज जो मैंने अभी आपको वेपन वाला कॉन्सेप्ट बताया था, अगर इंडियन आर्मी को कोई वेपन दिया जा रहा है, डिप्लॉय किया जा रहा है, तो वो या एलोकेट किया जा रहा है, तो वो इंडियन नेवल फोर्स और एयरफोर्स को भी उसका इस्तेमाल कर सकते हैं उस रिसोर्स का। Integrated Theatre Command जो है गाइस, ये आंसरेबल नहीं होंगी किसी इंडिविजुअल सर्विसेज के लिए, तो ये कलेक्टिवली आंसरेबल होती हैं। इंटीग्रेशन या फिर जॉइंटनेस जो हम बोलते हैं तीनों फोर्सेस का, तो ये डुप्लीकेशन ऑफ रिसोर्सेज को अवॉइड करने के लिए ये चीज बहुत बेहतर है। और स्पेशली जो मैंने भी आपको बताया कि चाइना बॉर्डर और पाकिस्तान बॉर्डर, तो यहां पर इन्हें तैनात करना चाहिए और इसके बारे में रिकमेंडेशन भी शेकातकर कमेटी के द्वारा दिया गया है। तो क्वेश्चन अगर आ जाए इंटीग्रेटेड कमांड का जो, अ, रिकमेंडेशन है वो किसके द्वारा दिया गया है, या फिर अगर शेकातकर समिति अगर लिखा हुआ है और, और इस प्रकार की चीज अगर आ जाए इंटीग्रेटेड, अ, ये कमांड की अगर बात हो रही है थिएटर कमांड, कमांड की या कमांडर की, तो आप इस जो मैंने कॉन्सेप्ट अभी आपको पूरा बताया इसको थोड़ा सा ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये चीजें सिंपल थी जिसके बारे में बस आपको एक आइडिया होना चाहिए। और टॉपिक ये न्यूज में इसलिए क्योंकि एक हाई लेवल कमेटी जो है वो इस पर बातचीत कर रही है, डिस्कशन कर रही है कि इस प्रकार का, अ, इस प्रकार से हम लोग जो है वो Integrated Theatre Command जो है वो शुरू करें पाकिस्तान और चाइना में, क्योंकि अभी देखो स्पेशली चाइना की बात करें क्योंकि अभी स्थिति जो है वो लगातार हम देख रहे हैं कि खराब हुई है, राइट, और हमें सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से ध्यान रखने की आवश्यकता है और बेटर तरीके से, अ, जो है वो सिक्योरिटी टाइट करने की आवश्यकता है। अब देखो guys, Indian certification of medical devices plus scheme की हम लोग चर्चा करने वाले हैं, राइट। तो इसे किसके द्वारा लॉन्च किया गया है इस स्कीम को, अगर क्वेश्चन आ जाए तो क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया आपको ध्यान में रखना है। ये बेसिकली एक अपग्रेडेड फॉर्म हमें देखने को मिल रही है, Indian certification of medical devices scheme का ये अपग्रेडेड फॉर्म है और जिसे 2016 में लॉन्च किया गया था मेडिकल डिवाइसेस के सर्टिफिकेशन के लिए। जो मेडिकल डिवाइस होती है ना डायग्नोसिस के लिए जो काम में आती है, जैसे कि थर्मामीटर हो गया, राइट, बहुत सारी डिवाइसेस हम लोग को अलग-अलग प्रकार की देखने को मिलती हैं, राइट, बीपी चेक करने वाली जो डिवाइस होती है, बहुत सारी डिवाइस होती है, राइट। तो ऐसी जो डिवाइस है उनको सर्टिफिकेशन प्रोवाइड कराने के लिए ये स्कीम 2016 में लाई गई थी। अब इसी का ही एक अपग्रेडेड वर्जन है, 13485 प्लस स्कीम हमें देखने को मिल रही है। इसमें बेसिकली कहा जा रहा है कि मेडिसिन की क्वालिटी और जो सेफ्टी है और साथ ही साथ उसकी एफिकेसी जो मेडिकल डिवाइसेस की है उसको बेहतर तरीके से वेरीफाई करने के पर्पस के लिए ये चीज लाई गई है, राइट। क्योंकि आप खुद समझो कि ऐसी मेडिकल डिवाइस है, ठीक है, अब यही सब मेडिकल डिवाइसेस के रिकॉर्ड्स को डॉक्टर देखते हैं और फिर उस हिसाब से वो दवाइयां लिखते हैं, ठीक है। अब अगर वो जो जो डिवाइस है वो अगर वेरीफाइड नहीं है, सर्टिफाइड नहीं है, और अगर वो गलत रेटिंग दे दे तो डॉक्टर गलत दवाई दे देंगे पेशेंट को, और गलत दवाई देने के कारण पेशेंट की हालत और खराब और गंभीर हो सकती है, राइट। तो समझ रहे हो आपकी क्यों ये बहुत ज्यादा जरूरी है ये वाली चीज, तो इसीलिए इसको जो है वो अपग्रेड अभी किया जा रहा है। तो इसको लेकर ये टॉपिक था सिंपल सा, जो आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब गाइस देखो, मैंग्रोव्स की खास बात यहां पर बताई जा रही है कि मैंग्रोव जो है गाइस ये एक नेचुरल बैरियर का काम करते हैं साइक्लोनिक विंड्स को रोकने के लिए। तो जिन भी स्टूडेंट ने ईवीएस की क्लास ली है तो गाइज आज आप ईवीएस के लेक्चर नंबर 7 को रिवाइज कर लेना, क्योंकि मैंने आपको लेक्चर नंबर 7 में मैंग्रोव्स के बारे में पढ़ाया हुआ है ईवीएस के।
राइट। तो इसको आज ही आप रिवाइज कर लो, अपने नोट से जो है वो आप पढ़ लो। और आप देखिएगा हमने कवर भी किया हुआ था ईवीएस के बारे में, अ, ईवीएस के अंदर कि ईवीएस की क्लास में, एनवायरमेंट की क्लास में, कि मैंग्रोव जो है वो प्रोटेक्ट करके रखते हैं, मैंग्रोव्स जो साइक्लोनिक विंड है उससे प्रोटेक्ट करके रखते हैं। तो देखो अगर आपसे प्रीलिम्स में पूछ लिया जाए कि कोस्टल एरियाज वगैरह जो है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए क्या-क्या मेजर्स लिए जा सकते हैं, उसमें अगर लिखा है एक जगह कि मैंग्रोव्स के प्लांटेशन को बढ़ा दो या मैंग्रोव्स को प्लांट करो, राइट, तो वो ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, क्योंकि मैंग्रोव जो होते हैं गाइस ये एक नेचुरल बैरियर का काम करते हैं। साइक्लोनिक विंड्स जो है उसको इन्होंने पहले भी साबित किया है कि भीतरकनिका नेशनल पार्क जो हम लोग को देखने को मिलता है वहां पर साइक्लोन यास आया था, राइट, जिस समय, तो उस समय यहां पर मौजूद मैंग्रोव्स ने जो है वो काफी हद तक जो है वो इस साइक्लोनिक विंड्स को जो है वो कंट्रोल किया था, राइट। और ओडिशा सरकार जो है गाइस इसने प्रपोजल रखा है कि अब भारी मात्रा में मैंग्रोव्स का प्लांटेशन करने वाले हैं और साथ ही साथ कैसुरीना का प्लांटेशन करने वाले हैं, राइट, इनके कोस्टल बेल्ट में, क्योंकि आप जानते हैं कि ओडिशा जो है वो वल्नरेबल हम लोग को देखने को मिलता है, साइक्लोनिक स्टॉर्म्स वगैरह वहां पर आती हैं, राइट। तो ये वाली चीज है। और ओडिशा जो है वो वल्नरेबल है, वहां पर बहुत सारे नेचुरल डिजास्टर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि साइक्लोन हो गया, कभी सूखा पड़ जाता है, हेल स्टॉर्म आ जाती है, कभी बाढ़ आ जाती है, राइट, क्योंकि उसकी यूनिक जियो क्लाइमेटिक कंडीशन हमें देखने को मिलती है, जिस कारण से ओडिशा जो है वो काफी ज्यादा हम लोग को प्राकृतिक आपदाओं की चपेट में देखने को मिलता है, राइट। तो ये वाली चीज है। तो आपको मैंग्रोव के बारे में समझना है कि मैंग्रोव होते क्या है। तो ये प्लांट्स हम लोग को देखने को मिलते हैं गाइस, ये कहां से कहां तक उगते हैं, यानी कि किस एरिया पर उगते हैं, ये किस ट्रॉपिक्स पर उगते हैं, तो ट्रॉपिक्स और सब ट्रॉपिक क्षेत्र में जो लैटिट्यूड है 30 डिग्री नॉर्थ का और तीस, 30 डिग्री साउथ का, उसके बीच में ये उग जाते हैं। तो ये वाला एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि बताइए इन फॉलोइंग ऑप्शन में से कि मैंग्रोव जो है वो, अ, कितने डिग्री पर उगते हैं, तो 30 डिग्री नॉर्थ और 30 डिग्री साउथ के बीच वाले एरिया में ट्रॉपिक्स और सब ट्रॉपिक क्षेत्र में ये उगते हैं, राइट। <clears throat> तो ये वाली चीज हमें देखने को मिलती है। और सबसे ज्यादा ये कहां पर उगते हैं, अगर ऐसा कुछ क्वेश्चन आ जाए तो इक्वेटर से काफी नजदीक, यानी कि इक्वेटर के 5 डिग्री के एरिया पर हमें देखने को मिलता है नॉर्थ और साउथ में ये सबसे ज्यादा पाए जाते हैं मैंग्रोव्स, यानी कि सबसे बेहतरीन इनकी कंडीशन होती है उगने की, वो इक्वेटर के पास वाले एरिया पर देखने को मिलती है। मैंग्रोव बेसिकली शर्ब या फिर स्मॉल ट्रीज हम लोग को देखने को मिलते हैं, एक झाड़ी है या छोटा पेड़ हम लोग को देखने को मिलता है जो कि कोस्टल सेलाइन या फिर ब्रैकिश वाटर पर देखने को मिलता है। अब सेलाइन वाटर यानी कि खारा पानी, राइट, खारा पानी कितना होता है, इसके अंदर सॉल्ट कितना होता है, अ, 35 पार्ट्स पर थाउजेंड का हम लोग को इसके अंदर सॉल्ट कंटेंट देखने को मिलता है, राइट। और ब्रैकिश वाटर कौन सा होता है गाइस, ये ऐसा पानी होता है जिसमें हम लोग को जो फ्रेश वाटर देखने को मिलता है, फ्रेश वाटर जिसको हम लोग पीते हैं, पीने लायक जो होता है पानी, फ्रेश वाटर, तो इसमें 5 पार्ट्स पर थाउजेंड तक का हम लोग को देखने को मिलता है फ्रेश वाटर के अंदर सॉल्ट कंटेंट होता है। तो 35 पार्ट्स पर थाउजेंड और 5 पार्ट्स पर थाउजेंड के बीच का जो सॉल्ट कंटेंट होता है वो ब्रैकिश वाटर के अंदर हमें देखने को मिलता है, यानी कि ब्रैकिश वाटर यानी कि ये पूरी तरह से ना फ्रेश वाटर है ना पूरी तरह से सलीन वाटर है। तो ये कॉन्सेप्ट भी आपको अच्छे से क्लियर होने चाहिए। जिन स्टूडेंट ने एनवायरमेंट की क्लास ली है तो उनको मैंने ऑलरेडी ये पूरी चीज एक एक करके बहुत अच्छे से समझाई है, राइट। तो देखो यही सब चीजें होती हैं, ये सब जो जनरल स्टडीज के टॉपिक होते हैं जो न्यूज में देखने को मिलते हैं और इसी से रिलेटेड आपसे प्रीलिम्स और मेंस में क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
तो कॉन्सेप्ट बिल्कुल क्लियर रखो, क्योंकि UPSC का गेम जो है गाइस ये कॉन्सेप्ट के ऊपर आधारित है। आपके कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए, राइट, बहुत अच्छे से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर रहने चाहिए, राइट, क्योंकि जब आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे तब आप किसी भी पर्टिकुलर क्वेश्चन का जवाब बहुत अच्छे से दे पाओगे। और मैंग्रोव्स की बात करें गाइस तो मैंग्रोव सॉल्ट टॉलरेंट ट्री है ये। देखो हर कोई पेड़ जो है वो खारे पानी पे नहीं उग सकता, बट मैंग्रोव की खासियत है कि ये खारे पानी में उगता है। और इसी को हम लोग हेलोफाइट्स जो है वो कहते हैं, हेलोफाइट्स, राइट, इन्हें हेलोफाइट्स भी कहा जाता है। और ये बहुत ही हार्श कोस्टल कंडीशन पर रह सकते हैं, राइट। और साथ ही साथ इनमें कॉम्प्लेक्स सॉल्ट फिल्ट्रेशन सिस्टम होता है। इनकी जो रूट्स होती हैं, इनकी जो जड़ें होती हैं वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स टाइप की हमें देखने को मिलती हैं। एक तो पूरे समय पानी के अंदर रहती हैं ये, और इनकी जो खासियत होती है कि ये इनकी जो रूट्स होती है इसे ब्लाइंड रूट हम कहते हैं, जिसे न्यूमेटोफोर्स जो है वो कहा जाता है। ब्लाइंड रूट्स होती है इनकी, राइट। ये इनको मदद करती है कि ये एन एरोबिक सॉइल में, यानी कि ऐसी मिट्टी में जहां पर ऑक्सीजन नहीं है, राइट, तो वहां पर भी जो है ये रेस्पिरेशन कर सकें, सर्वाइव कर सकें, राइट। यानी कि जिस सॉइल के अंदर हवा नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है, ना कार्बन डाइऑक्साइड है, किसी प्रकार का हम लोग को कॉन्टेंट नहीं देखने को मिल रहा है, तो वहां पर भी ये सर्वाइव कर सकती हैं बिना हवा के उसमें, राइट, वातावरण में। और क्योंकि पानी के नीचे हम लोग को ये देखने को मिलती है। और जो बीज होती है मैंग्रोव फॉरेस्ट की, फॉरेस्ट ट्रीज की, तो ये खुद ब खुद जो है वो ट्री जो है वो जर्मिनेट हो जाती है गिरने से पहले ही। यानी कि हम अक्सर देखते हैं कि बीज जो है वो पहले मिट्टी में गिरता है और उसके बाद फिर वो उगता है, बट इसके साथ ऐसा नहीं है। इसमें हम लोग को विविपैरिटी मोड इसके रिप्रोडक्शन का देखने को मिलता है, राइट। तो जिसके बारे में मैंने आपको फोटोज वगैरह भी जो है वो ईवीएस की क्लास में दिखाई थी, आपको शायद याद आ रहा हो। तो इसमें होता कुछ नहीं है, विविपैरिटी मोड के अंदर हमें देखने को मिलता है कि जो सीड जो होते हैं, राइट, तो वो गिरते नहीं है और वो वहीं से जैसे ही सीड आता है तो वो वहीं के वहीं जो है वो उगने लगता है। तो कुल मिलाकर ये इनके जो <clears throat> मतलब ये वाले जो मैंग्रोव्स जो फॉरेस्ट जो होते हैं ना, तो ये एक प्रकार से आप ये नहीं कहोगे कि मिट्टी के अंदर से इसके सीड जो है वो जर्मिनेट होते हैं। ये बिल्कुल जैसे ही इसका जो शूट होता है, लीफ वाला एरिया होता है, इसका फ्रूट जैसे ही बनता है तो वहीं से ही जो है ये उगना शुरू कर देते हैं। तो ये इनकी खासियत हम लोग को कुछ देखने को मिलती है। अब इंपॉर्टेंस मैंग्रोव की बहुत सारी है, <clears throat> right. एक तो ये जहां पर भी मैंग्रोव्स होते हैं वहां पर उस जगह पर ये न्यूट्रिशन लेवल को जो है वो इंक्रीज कर देते हैं, जिसके कारण से वहां पर बहुत सारी मछलियां और बहुत सारी प्रजातियां आकर रहती हैं, राइट। तो ये एक बहुत अच्छा ब्रीडिंग ग्राउंड हम लोग को देखने को मिलता है फिशेस का, यहाँ, यहाँ पर मछली पालन बहुत अच्छा होता है, राइट। और दूसरा कोस्टल सॉइल इरोजन को ये प्रिवेंट करती है, यानी कि कोस्टल एरिया से मिट्टी वगैरह जो है वो जाती नहीं, क्योंकि इसकी जड़ें वगैरह जो होती हैं वो मिट्टी को पकड़ कर भी रखती हैं। साथ ही साथ प्रोटेक्ट करती है कोस्टल लैंड्स को सुनामी से, हुरिकेन से, फ्लड से। और साथ ही साथ मैंग्रोव जो है वो नेचुरल जो न्यूट्रिएंट्स है, यानी कि न्यूट्रिएंट्स का रिसाइकलिंग, उसको नेचुरल तरीके से बढ़ा देती है। और मैंग्रोव जो है वो काफी सारे हम लोग को फ्लोरा, एवी फौना और वाइल्ड लाइफ स्पीसीज को ये सपोर्ट करती है, यानी कि मैंग्रोव जहां पर भी होगा वहां पर आपको बहुत सारी प्रजातियां अलग-अलग प्रकार की देखने को मिलेंगी, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं जिसके बारे में आपको ध्यान में रखना है। और साथ ही साथ <clears throat> मैंने आपको ब्रीडिंग के बारे में बता ही दिया कि मछली पालन के लिए एक बहुत ही अच्छा एनवायरनमेंट, सेफ और फेवरेबल एनवायरनमेंट ये प्रोवाइड करती है। Wood, fire wood, medicinal plant और एडिबल प्लांट्स लोकल पीपल को मिल जाता है मैंग्रोव्स के कारण। और यहाँ पर बहुत सारी एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी जो है वो आसपास के रहने वाले लोगों के लिए मिलने लगती है, राइट, मैंग्रोव्स के कारण। तो ये सब चीजें हम लोग को यहाँ पर देखने को मिलती हैं। और एक और इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताऊंगा इसकी वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे के दिन बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी जी ने अनाउंस किया था 50 मिलियन मैंग्रोव जो है ये प्लांट करेंगी सुंदरबंस में आने वाले समय में, आने वाले फ्यूचर में, राइट। और मेगा मैंग्रोव प्लांटेशन ड्राइव जो है वो अभी शुरू किया गया था, क्योंकि हुआ क्या था कि साइक्लोन अम्फान जब आया था तब उस समय बहुत ज्यादा मैंग्रोव प्लांट्स का लॉस हमें देखने को मिला था, नुकसान हुआ था इन पौधों का, राइट। तो इसलिए इन्होंने बोला कि अब ये प्लांट जो है वो ज्यादा मात्रा में यहाँ पर लगाए जाएंगे, राइट। तो इन्होंने जो है वो प्लेज लिया है कि 50 मिलियन मैंग्रोव्स यानी कि 5 करोड़ के आसपास मैंग्रोव जो है वो लगाने की यहाँ पर बात करी है इन्होंने। और एक और चीज मैं आपको बताना चाहूंगा गाइस, एक और चीज साइक्लोन, क्योंकि अभी यहाँ पर बात हुई है इस टॉपिक के अंदर साइक्लोन के बारे में भी, क्योंकि इन्होंने ओडिशा ने क्या बोला है, ओडिशा ने बोला है कि अपने कोस्टल एरिया पर साइक्लोन से प्रोटेक्ट करने के लिए मैंग्रोव्स को लगाएगा, राइट। तो ये अभी इसी को हमने न्यूज देखी, तो यहाँ पर साइक्लोन भी आया। तो देखो साइक्लोन के बारे में मैंने पूरा करीब ऑलमोस्ट 25-30 मिनट का एक लेक्चर जो है वो क्रिएट किया हुआ है, जिसमें साइक्लोन के बारे में पूरी जानकारी दी हुई है A to Z, right. GS का ये लेक्चर है, तो आपको वो मिल जाएगा अपने जनरल स्टडीज के उसमें, इसमें चैनल पे आप उसको कवर कर लीजिएगा, क्योंकि वो एकमात्र ऐसा लेक्चर है जिसमें पूरी चीज बताई हुई है कि जैसे साइक्लोन होता है, साइक्लोन की आई जो होती है वो कहाँ पर होती है। ऐसा क्वेश्चन आया था कि साइक्लोन की आई बताइए कहाँ पर है, राइट। आई मतलब वो मराठी वाला आई नहीं, राइट, मम्मी वाला आई नहीं, उसकी आंख, राइट। तो वो भी वो वाली चीज भी होती है, उसके काफी पूरे फीचर्स वीचर्स सब कुछ कि कैसे बनता है, क्या कारण है, कहाँ पर बनता है, पूरी चीज डिस्कस की हुई है। तो उसको जिन स्टूडेंट ने नहीं देखा है वो आप देख लीजिएगा, वो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल हो जाएगा वो वाला टॉपिक। और अगर बाई चांस लिंक वगैरह ना मिले तो मुझसे मांग लिया करो, ठीक है। ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो आप, टेलीग्राम का ग्रुप, वहां पर आपको लिंक मिल जाएगी। आपके लिए एक क्वेश्चन है गाइस, तो देखो इस क्वेश्चन का आंसर अटेम्प्ट करो। हॉल मार्किंग के बारे में हमने डिस्कस किया हुआ है, इसके बारे में बताओ जरा मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर लिख करके इसका क्या करेक्ट आंसर होगा, राइट। और इसी के साथ आज का अपना जो कोर्स है, टॉपिक जो है वो पूरा फिनिश होता है। आज काफी कम टॉपिक्स थे। और बाकी मैं आपको कुछ कोर्सेज के बारे में जानकारी दे देता हूँ, जैसे कि अपना पॉलिटी का कोर्स है गाइस, और ये पूरी डिटेल्स देखो यहाँ पर लिखी हुई है, राइट। और भी काफी सारे कोर्स भी बताऊंगा मैं आपको। और सभी कोर्सेज जो है गाइस, जितने भी कोर्सेज हैं उसमें आपको पूरा का पूरा यानी कि सिलेबस जो होता है सिविल सर्विसेज का, वो अश्योर किया जाता है कि वो पूरा सिलेबस फिनिश रहता है, राइट। मेरे जितने भी स्टूडेंट्स हैं वो सभी के सभी कोर्स जो है वो जो सीरियस स्टूडेंट्स है वो लेते हैं, क्योंकि इन कोर्सेज में मैं पूरी जानकारी आपको देता हूँ। और ऐसा जरूरी नहीं है कि आपको सभी कोर्सेज लेना है, इसलिए मैंने यहाँ पर अलग अलग दिया हुआ है। जैसे कि आपका जो भी सब्जेक्ट वीक है आप उसका भी ले सकते हो और आप चाहो तो पूरे भी ले सकते हो। और हाँ, यहाँ पर डेमो क्लासेस भी गाइज अवेलेबल है। आप पूरी चीज इसमें पढ़ेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि डेमो क्लासेस भी हम प्रोवाइड कराते हैं। आप डेमो देखिए, आपको अगर पसंद आएगा आप कंटिन्यू करिए। और इसमें ये बात गारंटीड है कि पूरा सिलेबस बहुत अच्छे से कवर किया जाता है, एक एक चीज। और ये प्रीलिम्स और मेंस दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से हर चीज इसके अंदर हम लोग कवर करके आपको देते हैं। इकोनॉमिक्स का कोर्स गाइज अवेलेबल है, सी सेट का कोर्स अवेलेबल है, हिस्ट्री का पूरा कोर्स अवेलेबल है, UPSC 2021 की टेस्ट सीरीज अवेलेबल है। और अब से आपको current affairs के नोट्स बनाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप ध्यान से पढ़ाई करें, लेक्चर को सुने और इसको रिवाइज करें, राइट। और क्योंकि देखो current affairs एक ऐसी चीज है, हर दिन कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ नया नया आता रहता है, उस पर अगर आप नोट्स बनाते चलेंगे, राइट, तो आपका टाइम वेस्ट होगा। तो स्मार्ट स्टडी करिए, हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में मात्र डेली लेक्चर्स जो आप देखते हैं उनकी आपको पीडीएफ दी जाती है, हैंड आउट नोट्स प्रोवाइड किए जाते हैं, रिवीजन के लिए आपको वीकली कंपाइलेशन दिया जाता है और आपको मंथली मैगजीन दी जाती है। इतना सब कुछ मात्र हंड्रेड रुपीज पर मंथ की फीस में। और एक ऑफर भी है जिस ऑफर को आप चाहें तो ले सकते हैं। और current affairs के अगर आपको मंथली क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करनी है तो एक और फैसिलिटी भी अवेलेबल है। और देखो कुछ भी अगर आपको कोर्स से रिलेटेड पूछना है तो ये नीचे मेरा नंबर दिया हुआ है, इस नंबर पर आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन 24 आवर्स आ जाएगा। आप मुझसे व्हाट्सएप या टेलीग्राम के थ्रू कांटेक्ट करिएगा, ठीक है। और इसके अलावा मेंस का भी एक सीरीज हमारा प्रोग्राम है जिसके बारे में मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले यानी कि स्टार्टिंग में बताया था जीएस पेपर 2 के समय पर। तो आप वो मेंस के प्रोग्राम को अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी ज्वाइन कर सकते हैं। उस प्रोग्राम के अंदर आपकी मेंस की बहुत अच्छी तैयारी करवाई जाती है, मेंस की आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपकी बहुत बेहतरीन करवा दी जाती है। तो चलो अब मैं मिलूंगा आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead guys, tata.